मेरी बताई हुई घर की बनी ये क्रीम अपने फेस पर लगा लीजिए एक बार में आपकी स्किन से सारी काली परत को उतार देगी दाग दबों को दूर कर देगी पिगमेंटेशन को हटा देगी पिंपल के मास को खतम कर देगी और रिंकल, fine lines को बिलकुल reduce कर देगी ये आपकी aging को slow down कर देगी महेंगे से महेंगे क्रीम जितनी भी market में available है या महेंगे से महेंगा facial भी मेरी इस क्रीम के आगे बिलकुल fail है और ये मैं आपको challenge करती हूँ उस video में 15 days का कि आपको ये ऐसा result देगा जो आज तक अभी आपने imagine भी नहीं किया होगा कैसे बनाना है? कैसे लगाना है? चलिए देखते हैं तो सबसे पहले आपको लेना है main ingredient जो है लाल मसूर दाल Guys, trust me, ये आपके skin के color को इतने अच्छे से enhance करता है आपकी aging को slow down करता है जब आप इसका इस्तमाल शुरू करेंगे तो आपकी skin से आपके चेहरे से पता नहीं चल पाएगा कि आपकी exact age है क्या क्योंकि ये आपकी aging को delay करता है pigmentation को हटाता है आपकी skin को younger looking और glowing बनाता है इसको बच्छे से हम wash कर लेंगे तो चलिए मैं इसको wash कर लेती हूँ अब आप देख सकते हैं मैं इसको अच्छे से wash कर लिया है ठीक है इसके सारी जो dust impurities थी वो निकल चुकी है अब एक कडाई लेंगे उसमें इस दाल को add कर देंगे और उपर से 2-3 glass पानी आप इसमें डाल दीजे पानी डालने के बाद आपको इसको गैंस पर बहुत अच्छे से boil करना है कम से कम फूल से एक पर 10-15 मिनट के लिए और इसको अच्छे से आप चलाते रहें जैसे मैं चला के दिखा रही हूँ उससे क्या होगा यह दाल बिल्कु सॉफ्ट हो जाएगी गल जाएगी उसके बाद हमें इसका paste बनाना है तो आप सेंग प्रोसेस प्लीज फॉलो करिएगा अगर आपको यह लेंदी प्रोसेस लगता है तो आप इसको कम से कम 12-13 घंटे के लिए भिगो कर रखें भी अच्छा नहीं होता क्योंकि होता तो वह जो जो 2-3 डेस के लिए आपकी स्किन को अच्छा तो करता है लेकिन वाप पे से आपके सारी स्किन का बेरा कर देता है लेकिन आज की मेरी बताई हुई क्रीम आप सालो साल बलकि जिंदी की भर याद रखेंगे तो चलिए अभी अच्छे से गल चुकी है तो मैं गैस का फ्लेम बंद कर दूँगी अब इसको थोड़ा सा थंडा कर लेंगे तो आप देख सकते हैं डाल बहुत अच्छे से थंडी हो चुकी है तो मैं ग्राइंडर में डाल रही हूं और इसको अच्छे से मैश कर दूँगी, ठीक है? आप चाहें तो थोड़ा सा वाटर और अट कर सकते हैं और उसके बाद इसका स्मूथ पेस्ट पना लें अब आप देख सकते हैं इसका स्मूथ पेस बनकर तयार हो चुका है अब आप देख सकते हैं मैने इसको जार से एक बाउल में ट्रांसफर कर लिया है ठीक है? आप इसको कम से कम एक महिने तक स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में विंटर्स में समर्ज में आप इसको कम बनाईएगा और एक हफते में इसको यूज कर लीजएगा ठीक है और उसके बाद आपने इसमें दूसरा इंग्रीडियन आट करना है बदाम रोगन शिरीन स्वीट आलमेट ओल की नेम से आता है ये मैंने हाँ हमदर्द का लिया आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं कोई कमपलसरी नहीं है आपको एक चममच इसका इसमें आट करना है बदाम कदेल करता है आपके स्किन की सारी पिंग्मेंटेशन को हटाता है आपके skin को lighten करके brighten करने का काम करता है अब हमारा second ingredient रहेगा glass cream ठीक है वो भी हम add करेंगे एक चममच अगर आपके skin बहुत ज़दा oily है या अगर आप इसको summers में use कर रहे हैं तो आप glass cream skip कर दें सिरफ almond oil, dal और आप इसमें lemon add कर लीजएगा अगर lemon suit नहीं करता है तो आप aloo कर juice भी add कर सकते हैं अब इसमें हम add करेंगे half spoon aloe vera gel aloe vera gel क्या करता है आपके जितने भी pimple के marks से उनको reduce करता है आपके pigmentation को दूर करता है आपके skin के texture को बहुत ज़दा सुधारता है तो अगर आपके पास plant वाला है तो बहुत अच्छी बात है नहीं तो आप market वाला भी use कर सकते हैं अब इनको अच्छे से हम mix करेंगे mix करने के बाद आप देखेंगे बिल्कुल यह gel जैसा बन गया है जैसे market में gels आते हैं बिल्कुल सीरम जो आपके skin को बहुत ही अच्छा कर देते हैं यह बिल्कुल वैसा serum बनकर तयार हो गया है तो बस आप इसको किसी कांच की डबी में स्टोर करके रखें और फ्रिज में रखें ठीक है आप जो लेते हैं इसको apply कितनी बार करना है आपको इसको रोजाना एक मेने तक अपने चहरे पर apply करते रहना है और within a week आपको आपकी skin पर ultimate result दिखना start हो जाएगा तो चलिए अब आपको क्या करना है इसको अपने face पे apply करना है फिंगर टिप्स की हिल्स से और 15 minutes के लिए as it is अपने face पर रहने दीजे उसके बाद आप सो जाएगे 15 minutes में यह आपकी skin में अच्छे से absorb कर जाएगा लेकिन अगर आपको सोने में थोड़ा से problem होता है थोड़ा से लगता है कि आप नहीं सो पाएंगे तो आप 15 से आदे हिंटे बाद इसको wash भी कर सकते हैं लेकिन सोयेगा 15 minutes बाद ही ताकि आपके pillow या bed sheet भी ना लगे बलकि आपके skin के pores में अच्छे से absorb हो जाएगा हो सके अगर आपके अंदर इतनी बॉड़ी में जान हो हिम्मत हो क्योंकि रात को सोने के टाइम हमें बहुत आलस चड़ता है तब ही आपको मैंने एक ऐसी क्रीम बताई है जिसको बनाने में आपको आलस भी नहीं आएगा बर फृत से निकालना है और अपने फेस पे अपला से आपके स्किन के सारी लेयर में चली जाएगी और आपके स्किन को बहुत संदा बना देगी तो आपको मेरा ये बहतरीन सा वीडियो बेहत पसंद आया होगा तो ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्स्क्राइब करें इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करना तो भी न भूले मेरा एकाउंट है डबल आय इशाह महरा और फेस्बुक पे मेरा पेज है हेल्टाइम